Hello friend, welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं manchow soup की रेसिपी, जो खाने में तो टेस्टी है ही, साथ ही साथ ये बनाना बहुत ही आसान है। ये छोटे बच्चे को, बड़े को, सबको पसंद आएगा। आप घर पे एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करती हूँ manchow soup की रेसिपी बनाना। यहाँ पर मैंने नूडल्स को बॉयल कर लिया है पहले। अब मैं नूडल्स को ठंडा होने के बाद एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डालूँगी। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद अच्छी तरह से इसे कोटिंग कर लूँगी। जब अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए तब इसको हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने गैस पे कढ़ाई बैठा दी हूँ और कढ़ाई में मैं डाल दी हूँ ऑयल को। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए अब इसमें हम नूडल्स डाल देंगे फ्राई होने के लिए। और तब तक फ्राई करेंगे जब तक नूडल्स हल्का सा गोल्डन कलर का ना हो जाए। अब नूडल्स को एक बार पलट देती हूँ ताकि दूसरे साइड भी अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। अब देख सकते हैं नूडल्स हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। अब इसे निकाल लेती हूँ एक प्लेट में और सारे नूडल्स हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। अब नूडल्स फ्राई होने के बाद हम इसी कढ़ाई में एक चम्मच बटर डालेंगे। आप चाहे तो बटर को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बटर देने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप सिर्फ तेल से भी बना सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ी सी चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन जैसे ही हल्का सा भून जाए अब इसमें डाल दूंगी कद्दूकस किया हुआ अदरक। अब इसमें हम डाल देंगे चॉप किया हुआ प्याज। एक बार चला लेते हैं। अब इसमें हम वेजिटेबल्स डालेंगे। आपके घर पे जो भी अवेलेबल हो वेजिटेबल्स अब उसी को आप डाल सकते हैं। मैं पहले पत्ता डाल रही हूँ, लेकिन बारीकी से चॉप किया हुआ सब्जी डालिएगा। फिर मैं बीन्स डाल रही हूँ। अगर आपको कोई भी सब्जी पसंद ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके बदले में कॉर्न डाल सकते हैं, मशरूम डाल सकते हैं, शिमला मिर्च डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब इसमें हम बारीकी से चॉप किया हुआ गाजर डालेंगे, हरे प्याज। यहाँ पर मैंने धनिया का जो डंठल होता है इसे डाल दूंगी थोड़ी सी, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा।
और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। अब इसमें हम थोड़ी सी नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद कवर लगाकर हम दो मिनट तक रुकेंगे ताकि सब्ज़ी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अब कवर निकाल लेती हूँ। देखिए सब्ज़ी सॉफ्ट हो चुका है हल्का सा। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। जितनी आपको soup की ज़रूरत पड़ेगा उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। मैं दो से तीन गिलास पानी डालूँगी। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी ब्लैक पेपर, एक चम्मच रेड सॉस, दो चम्मच डार्क सोया सॉस। आप डार्क सोया सॉस का ही यूज़ कीजिएगा। और इसे मिक्स कर लेती हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच विनीगर और इसे कवर लगाकर उबाल आने देंगे एक बार। अब कवर निकाल लेती हूँ। देखिए एक उबाल आ चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। यहाँ पर मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ली हूँ। अब मैं थोड़ी सी पानी लूँगी। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कॉर्नफ्लोर को, ताकि एक भी लम्स ना रहे। अब इस स्टेप को ध्यान से देखिएगा। कॉर्नफ्लोर देने से soup का जो थिकनेस होता है वो आ जाता है। अब यहाँ पर मैं थोड़ी थोड़ी करके कॉर्नफ्लोर डालूँगी और चलाती रहूँगी। थोड़ी थोड़ी करके डालिएगा, एक हाथ से डालिएगा, एक हाथ से चलाते रहिएगा। एक ही बार में कॉर्नफ्लोर मत डालिएगा। और इसे थोड़ी देर और रुकने दूँगी ताकि थोड़ी देर और उबल जाए soup अच्छी तरह से। अब इसमें हम थोड़ी सी फ्राई किया हुआ नूडल्स डालेंगे और इसे मिक्स कर लेती हूँ और थोड़ी देर चला लूँगी ऐसे ही। देखिए soup कितना थिक बना है और soup हम लोग का तैयार है एकदम। अब गैस बंद करके हम इसे सर्व कर लेंगे। और ऊपर से मैं डाल दी हूँ थोड़ी सी फ्राई किया हुआ नूडल्स। आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा manchow soup की रेसिपी एक बार। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.